हेलो एवरीवन, मैं हूं ममता, आप देख रहे हैं chunriwithcook। आज मैं शेयर करूंगी कुछ विंटर्स के ऐसे हैक्स जिनको आप फॉलो करके अपने हेयर को, अपनी स्किन को या फिर यूँ कह लीजिए अपनी पूरी बॉडी को हम कैसे हेल्दी रख सकते हैं। तो आज हम जानने वाले हैं इसी तरह के कुछ टिप्स के बारे में कि जैसे जैसे सर्दियां आने लगती हैं तो हम लोग क्या करते हैं कि पानी पीना कम कर देते हैं, क्योंकि हमारे बॉडी को रिक्वायरमेंट है उतना पानी हमें ज़रूर पीना चाहिए, क्योंकि अगर हम पानी नहीं पियेंगे तो हमारी स्किन ड्राई हो जाएगी और स्किन के साथ साथ हमारे हेयर भी ख़राब होने लगेंगे। पीने का तरीका थोड़ा सा चेंज कर लीजिए। अगर सर्दियों में ठंडा पानी नहीं पीना है आपको, थोड़ा सा गुनगुना करके रख लीजिए तो उसे थोड़ा-थोड़ा करके ज़रूर पिए। इकट्ठा पीने में अगर मन नहीं करता तो थोड़ा-थोड़ा करके ज़रूर पीजिए। लिक्विड चीज़ें खाइए, पानी को इग्नोर मत करिए, क्योंकि इससे हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है पानी। इसके साथ साथ हमें फल और जूस का भी सेवन ज़रूर करना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि हम महंगे ही फल खाएं, जो भी आपको सुविधा हो, जो भी आपके अवेलेबल हो वैसे फल ज़रूर खाएं। नेक्स्ट गलती हम क्या करते हैं कि सर्दियों में हम जैसे टहलना हो गया, हम गर्मियों में टहलते हैं क्योंकि हमारे पास बहाना भी होते हैं कि चलो बाहर टहलने जाते हैं, घूम के आते हैं। और सर्दियों में सर्दी की वजह से हम बाहर नहीं जाते हैं घूमने, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हम बाहर जा कर के ही अपने आप को फिट रख सकते हैं। घर में भी आप योगा कर सकते हो, कोई भी एक्सरसाइज कर सकते हो जो आपको अच्छी लगती है। अगर इस तरह से कुछ नहीं करना चाहते हो तो डांसिंग भी कर सकते हो, ये भी एक अच्छा एक्सरसाइज है। इससे आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहता है और आपकी बॉडी स्ट्रेचेबल रहती है जी। तो डेली व्यायाम जरूर करिए। जैसे हम बहाना कर देते हैं कि अब सर्दियों का मौसम है तो टाइम से हमें उठा नहीं जाता है, या तो अगर सुबह टाइम नहीं मिलता तो आप शाम को ज़रूर एक्सरसाइज करिए। छोटी एक्सरसाइज थोड़ा थोड़े टाइम के लिए या थोड़ी थोड़ी देर के लिए रुक रुक करके एक्सरसाइज ज़रूर करिए, जो कि आपके सेहत के लिए ये बहुत ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि हम अगर हमारा हेल्थ ज़्यादा है या हम मोटे हो गए तो हमें एक्सरसाइज करनी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप स्लिम ट्रिम है तो भी आप एक्सरसाइज करिए, इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहता है और आपकी स्किन अच्छी रहती है, आपका स्किन अच्छी रहती है और उसके साथ साथ आपके हेयर अच्छे रहते हैं। इसके साथ साथ आपका मन भी अच्छा रहता है। जब मन अच्छा रहता है तो पूरा हर चीज़ अच्छी रहती है। नेक्स्ट है हमारा सर्दियों में हेयर केयर रूटीन ज़रूर करना चाहिए। बालों में तेल ज़रूर लगाइए, हफ्ते में नहीं ज़्यादा तो एक बार तो ज़रूर लगाना चाहिए बालों में तेल। जो भी आप लगाते हो उसको हल्का सा गुनगुना कर लीजिए और अपने स्किन में हल्के हाथों से मसाज करिए। इससे आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होगी और जो डैंड्रफ वगैरह होता है, क्योंकि सर्दियों में ही डैंड्रफ होता है, तो कि फिर डैंड्रफ के चांस भी कम रहेंगे, क्योंकि जब बाल रूखे हो जाते हैं तो दुनिया भर के बीमारियां भी बालों में आती हैं। इसलिए बालों में ऑयलिंग ज़रूर करिए, टाइम टाइम पर ऑयलिंग करिए और साथ साथ बालों में शैम्पू भी करते रहते हैं, जिससे बालों में अगर गंदगी नहीं जमा होगी तो आपको डैंड्रफ नहीं होगा, क्योंकि डैंड्रफ सर्दियों में ही ज़्यादा होता है।
इसलिए बालों की देखभाल ज़रूर करिए। नेक्स्ट है हमारा नहाने में हमें सोप नहीं यूज़ करना चाहिए। सर्दियों के मौसम में, गर्मियों में तो कोई बात नहीं, हम कोई भी सोप से, खास करके नहाने वाली सोप की मैं बात कर रही हूँ, यूज कर सकते हो। सर्दियों में इग्नोर करिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इस, इसके अलावा बॉडी वॉश का यूज करिए और अगर बॉडी वॉश यूज करते हो तो ये भी ध्यान में रखना है कि हमें नहाने के बाद अपने शरीर को मॉइस्चराइज ज़रूर करना है। ज़रूरी नहीं है कि हमने बॉडी वॉश कर लिया, सोप नहीं, सोप नहीं यूज करते हैं, हमें मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। शरीर को, पूरे शरीर को आप मॉइस्चराइज ज़रूर करिए, इससे स्किन रूखी नहीं रहेगी। और जैसे कि जब स्किन रूखी हो जाती है ना तो इचिंग भी होने लगती है, तो वो समस्या नहीं होगी और पूरे टाइम आपकी स्किन हेल्दी रहेगी। नेक्स्ट है, अगर रात में सोते टाइम नाइट क्रीम यूज करते हो तो कोई बात नहीं है, अगर कुछ भी नहीं यूज करते हो तो सोने के टाइम थोड़ी देर के लिए फेस पर मसाज ज़रूर कीजिए। इससे आपकी जो स्किन है फेस की वो काफ़ी स्मूथ हो जाएगी और जो खिंचाव बना रहता है ना सर्दियों में, खास करके जो ये एरिया होती है यहाँ पर या, या नोज के आसपास स्किन में खिंचाव बना रहता है, ये समस्या आपकी दूर हो जाएगी और आपके स्किन में जो रिंकल्स हैं उनकी समस्या दूर हो जाएगी, मतलब कुछ हद तक कम हो जाएगी अगर आप फेस में मसाज करते हो। तो डेली मसाज करिए, थोड़ी देर के लिए ही सही, लेकिन फेस मसाज जरूर करिए। इससे काफ़ी कई फायदे होते हैं, एक फ़ायदे नहीं, इससे कई फायदे होते हैं, तो इस चीज़ को भी इग्नोर नहीं करना है। नेक्स्ट बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप्स है, जैसे कि हम गर्मियों में कहीं बाहर निकलते हैं तो निकलने से पहले हम सनस्क्रीन लगाते हैं। सर्दियों में हम सनस्क्रीन नहीं लगाते, क्योंकि नहीं, क्योंकि हम कहते हैं कि हम कौन सा धूप में जा रहे हैं या फिर हम कौन सा धूप में बैठे हुए हैं जो हमें सनस्क्रीन की ज़रूरत है। लेकिन ऐसा बिल्कुल मत सोचिए, सर्दियों में भी आपको सनस्क्रीन लगानी है। इससे आप घर में भी रहते हो, अगर थोड़ी बहुत सूरज की किरणें आप पर पड़ती हैं तो वो आपके स्किन को ख़राब कर देंगी। तो हमेशा याद रखिए कि गर्मियों में ही सनस्क्रीन नहीं लगानी है, हमें सर्दियों में सनस्क्रीन ज़रूर लगानी है। सुबह लगा लेना है, ऐसा नहीं है कि हम धूप में बैठने जा रहे हैं या धूप में कहीं बाहर जा रहे हैं तभी हमें सनस्क्रीन लगानी है, नहीं, सुबह सुबह सनस्क्रीन लगानी है। दिन में भी आप अगर वॉश करते हो फेस को और फिर दोबारा से आपको ज़रूर लगाना चाहिए, इससे आपकी स्किन काफ़ी अच्छी रहेगी। तो ये थे छोटे-छोटे टिप्स जिनको आप फॉलो करके अपनी स्किन को और अपने हेयर को हेल्दी बना सकते हो। तो कौन सा टिप्स सबसे अच्छा लगा हमें कमेंट में ज़रूर लिखना, और आपको किस तरह की वीडियो देखनी है वो भी हमें कमेंट में ज़रूर लिखना, और हमारी वीडियो आपको कैसी लगती है, अच्छी लगती है तो भी आप बता सकते हो या नहीं अच्छी लगती है वो तो भी आप बता सकते हो। तो फिर मिलूंगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.